हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग Jcert class 6 का नागरिक शास्त्र का question answer करने वाले हैं, चैप्टर 6। ओके, चैप्टर 6 का question answer करेंगे और चैप्टर 6 का नाम है स्थानीय स्वशासन। तो वीडियो के साथ बने रहिए और कहीं पर दिक्कत होता है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। तो देखिए, आइए याद करें का पहला नंबर है, निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर चुनिए। चलिए हम लोग सही उत्तर चुनते हैं, एमसीक्यू है। ओके, तो देखिए पहला नंबर है, ग्राम पंचायत का प्रधान कौन होता है? तो बताना है कि ग्राम पंचायत का प्रधान कौन होता है। पहला ऑप्शन है मुखिया, दूसरा ऑप्शन है वार्ड सदस्य, तीसरा ऑप्शन है जनसेवक, चौथा ऑप्शन है मेयर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क, मुखिया। ओके, ग्राम पंचायत का प्रधान मुखिया होता है। फिर देखिए सेकेंड नंबर, झारखंड के पंचायत चुनाव में कितना प्रतिशत सीट महिला के लिए आरक्षित है? पहला ऑप्शन देखिए 30%, दूसरा 40%, तीसरा 50% या चौथा 33%। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, ओके, 50%। तो झारखंड के पंचायत चुनाव में महिलाओं के लिए सीट का जो आरक्षित रहता है, सीट महिलाओं के लिए सीट आरक्षित रहता है वो रहता है 50%। इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ते हैं तीसरा नंबर की ओर। तीसरा नंबर का क्वेश्चन है, बड़े शहरों में नगर निकाय की संस्था को क्या कहते हैं? तो बताना है कि बड़े शहरों में नगर निकाय की संस्था को क्या कहते हैं। पहला ऑप्शन है नगर निगम, दूसरा ऑप्शन है नगर पालिका, तीसरा ऑप्शन है नगर पंचायत, चौथा ऑप्शन है नगर परिषद। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, यानी कि ऑप्शन नंबर क, नगर निगम। ओके, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए चौथा नंबर है, झारखंड में कितने नगर निगम हैं? तो बताना है कि झारखंड में कितने नगर निगम हैं। पहला ऑप्शन देखिए 3 नगर निगम, या फिर दूसरा 4 नगर निगम, या फिर ग नंबर 5 नगर निगम, या फिर घ नंबर 2 नगर निगम। तो झारखंड में कुल नगर निगमों की संख्या 5 है। ऑप्शन नंबर ग सही हो जाएगा। इसे आप नोट कर लीजिए। अब देखिए सेकेंड नंबर का रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। ओके, खाली स्थान को भरना है। क नंबर देखिए, ग्राम पंचायत खाली स्थान प्रणाली की महत्वपूर्ण इकाई है। तो इसका आंसर हो जाएगा पंचायती राज। ओके, ग्राम पंचायत पंचायती राज की महत्वपूर्ण इकाई है। फिर देखिए सेकेंड नंबर, ख नंबर, मुखिया खाली स्थान का प्रधान होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ग्राम पंचायत। ओके, मुखिया ग्राम पंचायत का प्रधान होता है। फिर देखिए ग नंबर, पंचायती राज्य व्यवस्था का खालिस्तान स्तर प्रखंड स्तर पर होता है। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा द्वितीय। ओके, पंचायती राज्य व्यवस्था का द्वितीय स्तर प्रखंड स्तर पर होता है। फिर देखिए घ नंबर, जिला स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था की खालिस्तान कड़ी है। तो देखिए इसका खालिस्तान में भरना है सबसे उच्चतम। ओके, जिला स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था की सबसे उच्चतम कड़ी है।
अब देखिए अंगा नंबर, नगर निगम की बैठक की अध्यक्षता खालिस्तान करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा मेयर। ओके, नगर निगम की बैठक की अध्यक्षता मेयर करता है, इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद हम बढ़ेंगे question answer की ओर। question answer का पहला नंबर देखिए, स्थानीय स्वशासन से आप क्या समझते हैं? ओके, स्थानीय स्वशासन से आप क्या समझते हैं बताना है। तो इसका आंसर देखिए, स्थानीय स्वशासन का अर्थ ऐसी शासन व्यवस्था से है जिसमें स्थानीय स्तर पर शासन का कार्य होता है। इसमें ग्रामीण क्षेत्रों में निर्वाचित जनप्रतिनिधियों द्वारा शासन व्यवस्था को संचालित किया जाता है। तो इसे आप नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ेंगे सेकंड नंबर की ओर। सेकंड नंबर का क्वेश्चन है, आपके राज्य में पंचायती राज के कितने स्तर हैं? तो बताना है कि झारखंड में, ओके, झारखंड में पंचायती राज के कितने स्तर हैं। तो देखिए इसका उत्तर, हमारे राज्य झारखंड में पंचायती राज व्यवस्था तीन स्तर पर काम करती है। पहला देखिए क नंबर, ग्राम स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था। ख नंबर देखिए प्रखंड स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था, और ग नंबर जिले स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था। देखिए तीसरा नंबर का क्वेश्चन, ग्राम सभा क्या है? तो बताना है कि ग्राम सभा क्या है। तो इसका आंसर देखिए, ग्राम सभा ग्राम पंचायत की विधायिका होती है। एक पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्क मतदाता इसके सदस्य होते हैं। ग्राम पंचायत गांव के हित के लिए कार्य करती है, जिसमें ग्राम सभा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ग्राम सभा सभा में पारित नियमों एवं कानूनों को लागू करवाती है। पंचायत को मनमाने ढंग से कार्य करने पर रोक लगाती है, साथ ही साथ पैसों के दुरुपयोग एवं गलत कार्यों पर निगरानी करती है एवं अंकुश लगाती है। तो इस तरीके से ये सब है ग्राम सभा। तो इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद हम बढ़ेंगे नेक्स्ट फोर नंबर की ओर। फोर नंबर का क्वेश्चन है, नगर निगम के विभिन्न कार्यों को लिखें। नगर निगम का विभिन्न कार्य को लिखना है। तो देखिए आंसर, नगर निगम के प्रमुख कार्य, क नंबर देखिए, शुद्ध एवं पर्याप्त जल की आपूर्ति कराना। ख नंबर, सार्वजनिक सड़कों एवं गलियों में प्रकाश की व्यवस्था कराना। फिर देखिए ग नंबर, मकान नंबरों यानी कि होल्डिंग नंबर का निर्धारण करना। फिर देखिए घ नंबर, सार्वजनिक स्थलों, सड़कों, नालियों, अस्पतालों का रखरखाव और सफाई की व्यवस्था कराना या करना। फिर देखिए अंगा नंबर, जन्म एवं मृत्यु का पंजीकरण करना और प्रमाण पत्र निर्गत कराना। फिर देखिए च नंबर, मच्छरों, कीड़ों आदि के प्रकोप की रोकथाम करना। तो ये सब कार्य कौन करता है? नगर निगम। तो इसे आप नोट कर लीजिए। उसके बाद हम बढ़ेंगे नेक्स्ट फाइव नंबर की ओर। देखिए फाइव नंबर का क्वेश्चन है, मुखिया के कार्यों को बताएं। ओके, मुखिया के कार्यों को बताना है। तो यहाँ पर मैं क्वेश्चन नहीं लिखा हूँ, सिर्फ आंसर लिखा हूँ। ओके, यहाँ से हमारा उत्तर शुरू होता है।
उत्तर तो देखिए मुखिया के कार्य क्लियर है। क नंबर, मुखिया ग्राम सभा की अध्यक्षता करता है। ख नंबर, वार्ड सदस्य के बहुमत से योजनाओं को स्वीकृत करवाना और विकास कार्य में लागू कराना। फिर देखिए ग नंबर, पंचायत कर्मियों पर नियंत्रण रखता है। फिर देखिए घ नंबर, पंचायत के कार्यों के लिए पंचायत निधि से भुगतान हेतु चेक जारी करता है। तो ये सब कार्य मुखिया करता है, इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग कुछ आइए चर्चा करें का क्वेश्चन देख लेंगे। देखिए आइए चर्चा करें में पहला क्वेश्चन है, ग्राम पंचायत कौन कौन सी योजनाएं तैयार करती है। तो बताना है कि ग्राम पंचायत कौन कौन सी योजनाएं तैयार करती है। तो देखिए उत्तर, ग्राम पंचायत निम्नांकित प्रमुख योजनाएं तैयार करती है। जैसे क नंबर देखिए, वार्षिक योजना व बजट पंचायत के विकास के लिए बनाना। फिर देखिए ख, कृषि एवं बागवानी की योजना बनाना। फिर देखिए ग, मनरेगा के तहत मजदूरों को काम देना एवं भुगतान करना। फिर घ नंबर देखिए, पशुपालन, मत्स्य पालन, दुग्ध उद्योग को बढ़ावा देना। फिर देखिए अंगा नंबर, ग्रामीण पेयजल, सड़क, पुल आदि की व्यवस्था करना। फिर देखिए चार नंबर, ग्रामीण विद्युतीकरण में सहायता करना। फिर देखिए छह नंबर, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा को बढ़ावा देने हेतु अपने पंचायत के अधीन विद्यालयों का निगरानी करना। तो ये सब जितना भी कार्य है सब ग्राम पंचायत का काम है और ये सब योजना तैयार करती है। तो इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग और एक लास्ट क्वेश्चन देखेंगे। इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है, ग्राम पंचायत और शहरी निकाय के कार्यों की तुलना करें। तो देखिए उत्तर, ग्राम पंचायत और शहरी निकाय के कार्यों की तुलना। तो आपको भी अपने नोटबुक पर इसी तरीके से बीचों बीच में एक लाइन खींच लेना है। फिर एक साइड लिखना है ग्राम पंचायत के कार्य, दूसरी ओर लिखना है शहरी निकाय के कार्य। उसके बाद देखिए ग्राम पंचायत के कार्य में ए नंबर, पंचायत के विकास हेतु वार्षिक योजना एवं बजट बनाना। फिर देखिए शहरी निकाय के कार्य में ए नंबर, नगरों के विकास हेतु वार्षिक योजना एवं बजट बनाना। फिर देखिए नेक्स्ट बी नंबर, ग्रामीण पेयजल, सड़क, पुल आदि की व्यवस्था करना। फिर देखिए इधर शहरी निकाय के कार्य में बी नंबर, शहर के सार्वजनिक सड़कों, नालियों, अस्पतालों का रख रखाव एवं सफाई करवाना। फिर देखिए C number, okay C number, ग्राम पंचायत के कार्य में सी नंबर देखिए, ग्रामीण विद्युतीकरण की व्यवस्था करना, यानी कि गांव-गांव तक करंट यानी कि लाइट पहुंचाना। फिर देखिए सी नंबर, इधर शहरी निकाय के कार्य में सी नंबर देखिए, सार्वजनिक सड़कों एवं गलियों में प्रकाश की व्यवस्था करना। फिर देखिए डी नंबर, पशुपालन, मत्स्य पालन एवं दुग्ध उद्योग को बढ़ावा देना। फिर देखिए डी नंबर, शहरी निकाय में डी नंबर देखिए, शुद्ध एवं पर्याप्त जल की आपूर्ति कराना। फिर देखिए ई नंबर कृषि एवं बागवानी की योजना बनाना। उसके बाद देखिए इधर शहरी निकाय के कार्य में ई नंबर जन्म एवं मृत्यु का पंजीकरण करना और प्रमाण पत्र निर्गत करना। तो इस तरीके से ये दोनों में अंतर है, ग्राम पंचायत और शहरी निकाय। इसे आप नोट कर लीजिए। आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा। कहीं पर दिक्कत हुआ होगा तो मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें। इसके बाद HDS tutorial को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class 6, 7, 8, 9 subject wise और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।